हेलो एवरिवन तो आज की वीडियो में मैं आपको एक्स्प्लेन करने वाला हूँ हमारी क्लास 12 की विस्ताज बुक के चाप्टर 2 दर टाइगर किंग को जिसके राइटर है कल की तो चाप्टर की स्टार्टिंग में आउथर हमें बताते हैं कि जो प्रतिबंध पुरम के जो महराजा हैं वो हमारी स्टोरी के मेन केरिक्टर हैं और उनके कई सारे नाम थे जैसे की हाइनेस, जमेदार जनरल, खिलेदार मेजर, सर, जिलानी, जंग-जंग, भाध्दुर, इस टाइगर किंग है, उनकी डेथ हो जाएगी, तभी एकदम से वो जो 10 डेज का चाइल्ड था, मतलब जो टाइगर किंग थे, वो एकदम से कहते हैं कि जिसका भी जन्म हुआ होता है, उसे एक दिन मरना ही है, इस प्रेडिक्शन में कोई सेंस तभी होगा, अगर आप हमें ब होते हैं, वो कहते हैं कि जो प्रिंस हैं, यानि जो टाइगर किंग है, उनका बर्थ बुल के आर में हुआ है, और क्योंकि बुल टाइगर का दुश्मन होता है, इसी लिए इनकी डेथ एक टाइगर के कारण ही होगी, और तभी वो जो छोटे से प्रिंस होते हैं, वो कहते ह let tigers be where मतलब tigers अब मुझसे सावधान रहे और फिर author हमें बताते हैं कि ये जो incident हुआ था उनके birth के time पर ये सिर्फ एक rumor है, एक अफवा है जो प्रतिबंध पुरम में फैली हुई थी पर जैसे जैसे हम इस story को आगे पढ़ेंगे हमें पता चलेगा कि इस अफवा में जरूर कोई सच्चाई है इसके बाद author हमें बताते हैं कि फिर जो prince जंग-जंग भाद्दूर होते हैं वो बड़े हो गए थे साथी में वो सिर्फ एक English काओ का milk ही पीते थे और उन्हें एक English nanny ही संभालती थी साथी में एक Englishman ही उन्हें English पढ़ाते थे और वो सिर्फ English films ही देखते थे जैसे कि उस time पर दूसरे Indian princes भी किया करते थे और क्योंकि ये story उस time में लिखी है जब Britishers का influence बहुत ज़ादा बढ़ गया थे हमारे इंडिया के उपर तो इससे हमें पता चलता है कि जो Indian kings थे वो कितना ज़्यादा influence थे Britishers से और उन्हें superior मानते थे इसलिए वो उन्हें copy करते थे साथी में जब वो 20 साल के हो गए थे तब उन्हें प्रतिबंध पुरम का राज्य संभालने के लिए दे दिया गया था मतलब वहां का महराज बना दिया गया था और उस time पर वो astrologer की prediction जो पहले उन्होंने की थी वो वापस सभी लोगों को याद आने लग जाती है और वो इस बारे में बाते करने लग जाते हैं साथी में जब महराज को भी ये याद आता है तो वो सोचते हैं कि अगर मैं अपने self defense के लिए किसी tiger को मार भी दूंगा तो इसमें किसी का भी कोई objection नहीं होना चाहिए इसलिए जो महराज होते हैं वो एक tiger hunt के लिए निकल जाते हैं और जो महराज होते हैं वो काफी ज़्यादा खुश होते हैं अपना पहला tiger मार लेते हैं और फिर वो tiger की dead body को state astrologer के पास भेजते हैं तब वो astrologer उन्हें बताते हैं कि your majesty आप 99 tigers को काफी आराम से मार लेंगे जैसे कि आपने इस पहले tiger को मारा है पर actual में आपको जिस tiger से खत्रा है वो आपका 100th tiger होगा और आपको उसी से सावधान रहने की जरुरत है और साथी में जब उनसे king पूछते हैं कि अगर मैंने 100th tiger को भी मार लिया तो तब astrologer कहते हैं अगर आपने 100th tiger को भी मार लिया तो मैं अपनी सारी astrology की books फार दूँगा साथी में मैं अपनी tough यानि अपनी चोटी भी काट लूँगा और एक insurance agent बन जाऊँगा ऐसा वो astrologer कहते हैं इसके बाद जो महराज होते हैं वो पूरे kingdom में tiger hunting को ban कर देते हैं और कहते हैं कि अब इस kingdom में सिर्व महराज के अलावा और कोई भी tiger को नहीं मार सकता है अगर किसी ने एक पत्थर तक फेकने की कोशिश की किसी tiger के ऊपर तो उसकी सारी property उनसे ले ली जाएगी उस पर कबजा कर लिया जाएगा साथी में महराज ये भी कहते हैं कि अपसे वो इस state के सभी कामों को या इस state के जितने भी problems हैं उन पर तभी ध्यान देंगे जब वो अपने hundred tiger को मार लेंगे इसके बाद महराज अपने tiger hunt पर निकल जाते हैं और वो कई सारे tigers को मारते हैं कभी-कभी तो उनकी bullet जो होती थी वो miss कर जाती थी tigers को और फिर वो अपने bear hand से ही उस tiger को मारते थे और हर बार जो महराज होते थे वही tiger से जीतते थे इसके बाद एक और incident होता है जब एक high ranking British officer प्रतिबंध पुरम में आते हैं और उन्हें tiger hunting का बहुत ज्यादा shock था और उनके साथ photograph खिचवाना भी बहुत ज़्यादा पसंद था तो इसी लिए वो प्रतिबंध पुरम में भी tiger hunting करना चाहते थे पर महराज ने उन्हें इसकी permission नहीं दी और उन्होंने कहा वो किसी और animal की hunt organize करवा सकते हैं पर tiger hunting के लिए वो कोई भी permission नहीं देंगे और क्योंकि वो एक British officer को मना कर रहे थे और Britishers उस time पर इतनी power में थे तो एक तरीके से महराज अपना kingdom भी खो सकते थे इस कारण से और इसके बाद जो उस British officer के secretary होते हैं वो महराज के पास उस British officer का message लाते हैं जिसमें वो कहते हैं कि वो किसी tiger को नहीं मारेंगे जो महराज है वो खुद ही उस tiger को मार सकते हैं बस उन्हें सिर्व एक photograph चाहिए उस death tiger के साथ पर महराज इसकी भी permission नहीं देते हैं क्योंकि वो सोचते थे कि अगर वो इस British officer की wish को पूरा करेंगे तो हो सकता है दूसरे British officers भी यहाँ पर tiger hunting की permission मांगने आ जाएं और अगर वो इस British officer को मना कर देते हैं तो फिर हो सकता है कि महराज अपना राज्य ही खो दें तो इसी के लिए अब महराज अपने दीवान के साथ काफी देर तक discuss करते हैं और फिर वो एक British dwellers की company से जो की Calcutta में थी उनसे 50 expensive diamond rings मंगवाते हैं अलग-लग design की और वो सब वो उन British officers की wife को भीज देते हैं और वो सोचते हैं कि वो दो या तीन ring रख कर बाकी की rings वापस भीज देंगी पर उस British officer की wife जो होती है वो सभी rings को अपने पास रख लेती है और फिर महराज को एक message send करवा देती है जिसमें वो महराज को thank you कहती है और फिर महराज के पास वो British company भी 3 lakh रुपीज का बिल भेज देती है उन rings के बदले में पर जो महराज होते हैं वो काफी खुश होते हैं भले ही उन्हें 3 lakh रुपीज का बिल पे करना पड़ गया था पर उन्होंने अपना kingdom बचा लिया था क्योंकि अब उन British officer ने भी वापस से वहाँ पर tiger hunting की permission मांगना बन कर दिया था इसके बाद जो महराज होते हैं वो अपनी tiger hunt को continue रखते हैं और 10 सालों के अंदर ही वो 70 tigers को मार लेते हैं पर फिर एक बहुत बड़ी रुकावट आ जाती है उनके mission में जब उनके kingdom में जो tiger population थी वो लगबग खतम हो जाती है तो इस problem का solution निकालने के लिए जो महराज होते हैं वो अपने दीवान को बुलाते हैं मतलब अपने एक मंतरी को बुलाते हैं और उनसे कहते हैं कि आप statistics draw कीजिए आप देखिए कि किस kingdom में कितने tigers हैं और इन kingdom में वहां की royal family में कोई ऐसी लड़की है क्या जिनसे वो शादी कर सकते हैं तो इसी लिए दीवान उनके लिए एक सही state या एक सही kingdom ढूनते हैं जिसके अंदर tiger की population काफी ज्यादा थी और फिर महराज उस kingdom की royal family की एक लड़की से शादी कर लेते हैं और फिर जब भी महराज अपने father-in-law को visit करते थे वो 5-6 tigers को मार देते थे हर बार और इस तरीके से वो 99 tigers को kill कर चुके थे और वो उन सभी tigers की skin को अपने पतिबंध पुरम palace के hall के reception पर लगवा देते थे उन्हें सजा देते थे वहाँ पर इसके बाद जो महराज थे उनकी excitement काफी ज़्यादा बढ़ चुकी थी क्योंकि वो already 99 tigers को मार चुके थे अब उनका अगला tiger 100th tiger होने वाला था पर इस time तक जो उनके father-in-law का kingdom था उधर भी tiger population बिलकुल खतम हो चुकी थी और ऐसा लग रहा था कि अब किसी tiger को ढूणना लगबग impossible हो चुका है जो महराज हैं वो सोचते हैं कि अगर वो सिफ एक और tiger को मार लेंगे तो उनका सारा डर खत्म हो जाएगा और वो tiger hunting को भी अब छोड़ सकते हैं साथी में उन्हें astrologer की भी बात याद होती है कि उन्हें extremely careful रहना है अपने hundred tiger को मारते समय पर महराज को अपना hundred tiger कहीं पर भी नहीं मिल रहा होता है इसके बाद एक good news आती है पासी के एक village से जहाँ पर जो sheep होती हैं वो frequently disappear होती जा रही थी और सबको लगता है कि वो किसी tiger का ही काम हो सकता है इसलिए जो महराज होते हैं वो जल्दी से उस village में जाते हैं साथी में वो उस village के लोगों के लिए तीन साल का tax भी माफ कर देते हैं वो इतना जादा खुश होते हैं पर जब वो उस village में पहुँचते हैं तो किसी भी tiger को नहीं डून पाते हैं वहाँ पर भी और इसके महराज दिवान को order देते हैं कि अब से यहां का land tax double कर दिया जाए और अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो दिवान की भी job खत्रे में पढ़ सकती है इसके बाद जब दिवान अपने घर जा रहे होते हैं तब वो सोचते हैं कि अगर महराज को उनका hundred tiger जल्दी से जल्दी नहीं मिला तो उसके काफे खराब results हो सकते हैं इसलिए वो people's park जो की मदरास में से है वहां से एक tiger को मंगवाते हैं और फिर महराज जहां पर hunting करने गए होते हैं वहां पर वो उस tiger को छोड़ देते हैं और इसके बाद वहां पर वो जो old tiger था वो tiger जो था हो काफी बुड़ा था व उन्होंने अपने 100th tiger मार लिया है और फिर उनके साथ में जो दूसरे hunters होते हैं वो उन्हें order देते हैं कि वो इस tiger को लेकर उनकी capital city में ले आए और इसके बाद महराज अपनी कार में बैठ कर वहां से चले जाते हैं इसके बाद जब वो hunters उस tiger को देखते हैं तब उन्हें प भियोश हो गया था वहीं पर ही गिर गया था और फिर वो सोचते हैं कि अगर वो महराज को यह बताएंगे तो महराज काफी जादा नाराज होंगे और एक तरीके से यह उनकी disrespect करने के बराबर होगा कि हम उनसे कहें कि आपका निशाना चूक गया है इसलिए वो hunters खुद ही उस टाइगर को मार देते हैं और फिर जैसा कि महराज ने कहा था उस टाइगर को उनके capital में ले जाया जाता है और उस टाइगर का काफी grand procession किया जाता है काफी grand तरीके से उनका event किया जाता है और फिर जहाँ पर उस hundredth टाइगर को दफनाया जाता है वहाँ पर उसके लिए एक तोंब भी बनाया जाता है इसके कुछ दिनों बार अब महराज के बेटे का third birthday आने वाला होता है और इतने time से क्योंकि महराज tiger hunting में busy थे तो वो अपने बेटे पर भी इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाए थे पर इस बार वो कुछ special करना चाहते थे अपने बेटे के birthday पर तो इसलिए वो shopping center पर जाते हैं प्रतिबंध पुरम के और वहाँ पर अपने बेटे के लिए एक gift ढूणने लग जाते हैं जहाँ पर उन्हें एक wooden tiger दिखता है एक toy shop में जो की उन्हें एक perfect gift लग रहा था अपने बेटे के लिए इसलिए वो उसे ले लेते हैं और फिर उसके बाद जब महराज और उनके बेटे उस wooden tiger से खेल रहे थे और क्यूंकि वो tiger एक unskilled car painter ने बनाया था मतलब जिसने वो wooden tiger बनाया था वो इतना ज़्यादा skilled नहीं था इसलिए वो जो tiger था उसकी surface बहुत ज़्यादा rough थी और उसमें बहुत सारे wooden slivers मतलब काफी सारे wooden pieces उसमें से निकल रहे थे जो की बिलकुल काटों की तरफ थे और ऐसा ही एक sliver महराज की right hand की finger में चुब जाता है और फिर अगले दिन महराज के right hand में infection फैलने लगता है उसके काराण और फिर चार दिन बाद वो infection उनके पूरे right arm में फैल जाता है इसके बाद मदरास से तीन famous surgeons को बुलाया जाता है जो की काफी देर तक discussion करने के बाद महराज का operation करने के लिए decide करते हैं उसके बाद वो तीनों operation करते हैं और operation करने के बाद वो कहते हैं मतलग उन्होंने तो काफी अच्छे से उस operation को पूरा कर लिया था और operation भी successfully पूरा हो गया था पर फिर भी महराज जो है उनकी death हो गई और इस तरीके से जैसा की astrologer ने predict किया था कि जो hundred tiger था उसके कारण ही tiger king की death होई तो यहाँ पर खतम होता है यह chapter the tiger king और यह इस chapter की एक summary थी और अगर आपको इस chapter का detailed explanation भी देखना हो तो उसका link भी आपको description में मिल जाएगा तो अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please इस वीडियो को like करें और अगर आप ऐसी वीडियो को देखते रहना चाते हैं तो इस channel को subscribe करें अब मैं आपसे मिलता हूँ अगली वीडियो में Thank you